जैपुर से रोडवेज बस में अजमेर आते समय एक महिला के बैक से लाखो रुपे की जेवराद चोरी होने का मामला सामने आया है पेडित महिला ने बताया कि वो जमेर एक शादी में शामिल होने आयी थी और घर जाकर उसने बैक देखा तो उसमें से जेवराद और करीब पांच हजार की नगदी गायब मिली और इसके बाद महिला ने बस टैंड चोकी से में मुकदमा दर्ज करवाया है और फिलाल पुलिस इस पूरे मामले की जाच कर रही है